Hey guys, आप लोग देख रहे हैं the uncivilised crew और मैं हूं अपूर्व और मैं आज बात करने वाला हूं Google Stadia की, जो कि मतलब रूमर्स के हिसाब से पहले होने वाला था गूगल येटी और एक कंसोल होने वाला था, बट अब ये कल ही लॉन्च हुआ है और ये एक बेसिकली एक स्ट्रीमिंग डिवाइस टाइप है, स्ट्रीमिंग सर्विस टाइप है। इसमें क्या है कि इसमें आपको कोई कंसोल की जरूरत नहीं है, आपको किसी पीसी की जरूरत, मतलब किसी GAMING पीसी की जरूरत नहीं है। आप बस कहीं पे भी GAMING ऑन the go कर सकते हैं, कहीं पे भी खेल सकते हो। खेलने के लिए क्या चाहिए आपको? आप अपने फोन पे खेल सकते हो, आप अपने लैपटॉप पे खेल सकते हो, आप अपने पीसी पे खेल सकते हो। बस एक चीज चाहिए जो कि आएगा Google Stadia डिवाइस, यानी वो जॉयस्टिक। वो जॉयस्टिक जरूरी नहीं है कि आप उसी से खेलो, आप अपने जो पुराने कीबोर्ड्स और जो जॉयस्टिक्स दूसरी है यूएसबी कनेक्टेड उससे भी खेल सकते हो। क्योंकि ये एक स्ट्रीमिंग डिवाइस है तो इसमें एक डायरेक्ट फीचर है जिससे आप यूट्यूब पे अपने GAMING एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हो इंस्टेंट। इस पे एक प्रॉपर बटन होगा, कैप्चर बटन जिसे कहते हैं, जिसे दबाते ही ये सब हो जाएगा। और तो और कितनी बार ऐसा होता है गाइस कि हम गेम खेल रहे हैं और हम किसी लेवल पे अटक गए हैं, वो हो ही नहीं रहा है, हो ही नहीं रहा है, मतलब हम दबा दबा के बटन्स तोड़ रहे हैं अपने, लेकिन वो हो नहीं रहा है। तो उसमें आप क्या करते हैं, उसमें हम ये, उसमें क्या करते हैं, उसमें हम यूट्यूब पे जाते हैं, सर्च करते हैं कि कैसे करते हैं। कितना बड़ा प्रोसेस है ये। लेकिन इस डिवाइस में ऐसा है कि इसमें एक और बटन है, गूगल असिस्टेंट बटन। तो जैसे आप उसे दबाओगे तो जो जॉयस्टिक में जो इनबिल्ट स्पीकर है उसके थ्रू आप अपनी जो भी मतलब चीज हो रही है उसे बोलोगे और उसका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा एक यूट्यूब video के through. How cool is that. And जैसा कि मतलब गूगल कीनोट में बोला है कि फिलहाल ये सर्विस अभी लॉन्च नहीं हुई है, लेकिन दो हज़ार उन्नीस में ही लॉन्च होगी है। और कहाँ लॉन्च होगी, कैसे लॉन्च होगी, इतना नहीं पता, लेकिन ये फिलहाल इंडिया में कहीं लॉन्च नहीं होने वाली है। मतलब ये अभी यू के, यू एस ए, यूरोप यही लॉन्च होने वाली है। इंडिया में कब आएगी, क्या प्राइस होगी, क्या कुछ और कुछ चीजें करनी पड़ेगी, पता नहीं। लेकिन एक चीज से छुटकारा मिल गया गाइस, वो है बड़े बड़े डाउनलोड्स। मतलब तंग हो जाते थे उन बड़े बड़े डाउनलोड्स को करके, अपडेट्स को करके, एंड इसमें ऐसा कुछ नहीं है। आप जस्ट यूट्यूब पे कोई video देख रहे हो, कोई लाइव स्ट्रीम देख रहे हो, वहां पे साइड में ऑप्शन आ जाएगा गेम का प्ले, आप उसे दबाओगे and you are in the game. How cool is that. So इसी के साथ गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली बार। अगर आपको ये video अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें अगर कुछ और आप जानते हो और मैं नहीं जानता हूं, मुझे बताना चाहते हो तो। And do subscribe our channels please guys, we need it, please. Thank you.